नमस्कार, shilpa gupta ki rasoi में आप सभी का स्वागत है। तो आज हम ऐसा masala drink बनाने जा रहे हैं जिससे कभी आप अगर बहुत हैवी खाना खा लिए हो, मटन चिकन, उसके बाद आपका खाना डाइजेस्ट ना हो रहा हो तो इस masala drink को आप पी करके अपना खाना आराम से डाइजेस्ट कर सकते हैं। और हाँ, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए बनाना हम शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए हम नींबू चार टुकड़ा में कट किए हैं और दो स्लाइस में कट किए हैं और थोड़ा सा हम काली मिर्च का पाउडर लिए हैं, थोड़ा सा काला नमक लिए हैं और आठ पुदीना का पत्ता लिए हैं। अब एक गिलास में हम दो टुकड़ा डालेंगे नींबू का और दूसरे गिलास में भी दो टुकड़ा डालेंगे नींबू का और चार चार पुदीना का पत्ता डालेंगे। एक गिलास में चार पत्ता काफ़ी है। तो अब हम इसमें काला नमक डालेंगे, बस थोड़ा सा, बहुत ज़्यादा भी नहीं, ना ही बहुत ज़्यादा कम, मतलब टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिए, आपको जैसा टेस्ट पसंद है। और काली मिर्च का पाउडर बस दो पिंच के लगभग डालना है, बहुत ज़्यादा डाल देने से तीखा टेस्ट आएगा, इसलिए ध्यान से बस दो पिंच के लगभग ही डालना है। अब किसी हैवी चीज़ से आप इसे हल्के हल्के हाथों से क्रश कीजिए ताकि पुदीना का रस और नींबू का रस मिल करके एक अच्छा फ्लेवर देता है masala cold drink में। तो इसीलिए आप हल्के हल्के हाथों से क्रश कीजिए ध्यान से, ताकि हमारा अगर ज़ोर से हो गया तो आपका ग्लास भी टूट सकता है, इसलिए ध्यान से आप हल्के हल्के हाथों से क्रश कीजिए। इससे masala drink का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो हम इस तरह से रेडी कर लेंगे दोनों ग्लास को। उसके बाद हम नींबू का रस डालेंगे। तो एक गिलास में आधा नींबू का रस काफ़ी है और दूसरे गिलास में भी हम आधा नींबू का रस डाल देंगे। तो नींबू का रस डालने के बाद हम इसमें थोड़ा जलजीरा पाउडर डालेंगे या आप चाट मसाला भी ऐड कर सकते हैं। अब एक एक आइस क्यूब हम दोनों ग्लास में डाल देंगे। एक ग्लास masala drink के लिए एक आइस क्यूब काफ़ी है, आप दो तीन ना डालें, इससे पानी पानी हो जाएगा आपका masala drink, टेस्ट भी बिगड़ जाएगा। तो ध्यान रखिए, एक ग्लास में एक ही काफ़ी है। तो अब आप cold drink को स्लोली स्लोली डालिए ग्लास में, एक ही बार में नहीं डाल देना है, नहीं तो आपका बाहर आ जाएगा cold drink. तो इसलिए आराम से धीरे धीरे आप cold drink को डालें। उसके बाद हम स्लाइस में कट किया हुआ नींबू लगा देंगे दोनों ग्लास में।
तो अब हम स्ट्रॉ डाल करके हमारा instant masala cold drink तैयार है। तो आप कभी भी इस masala drink को इंस्टेंट बना करके सर्व कर सकते हैं। आप अपने दोस्तों के साथ घर की पार्टी में, या कभी आप बहुत ज़्यादा खाना खा लिए हैं, डाइजेस्ट नहीं हो रहा है उसे पचाने के लिए, या अगर आप मन कर रहा है कुछ अच्छा सा पीने का, तो भी आप सिंपल cold drink पीने के बजाय instant masala drink बना करके पी सकते हैं। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट्स में ज़रूर बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।